भाई?
भाई और कंपनियां को इसी सर्विस नहीं दे रही है, BCS की बढ़िया सर्विस देवे।
अच्छा, सर्विस भी
50 किलो लगातार काटो, कोई समस्या आए तो हम जिम्मेवार हैं उसके। किसान भाई को, किसी भी कस्टमर को, दिन हो या रात हो, उनका काम नहीं रुकना चाहिए।
बिल्कुल हाँ सर। ये भाई किसान साथी ने मशीन खरीदी है जो reaper plus binder with self operated, यानी कि इसमें TRACTOR का कोई इश्यू नहीं है। काफ़ी बढ़िया मशीन है, BCS company के किसान साथी ने खरीदी है। जय किसान एग्रीप्रीन्योर्स जो डीलरशिप है यहाँ झज्जर में बाईपास के ऊपर, उनके यहाँ से खरीदी है। तो किसान से भी परिचय करेंगे और जो डीलर हैं उनसे भी परिचय करेंगे, यहाँ पर क्या क्या कौन से कौन से इम्प्लीमेंट्स यहाँ पर मिल जाते हैं। चलो जी, बहुत बहुत अच्छा, अच्छी मशीन चलनी चाहिए किसान साथी को। और जैसी भी मशीन उसके बारे में एक बार डीलर साहब से पूछेंगे, उससे पहले एक बार किसान साथी का परिचय करेंगे। तो किसान साथी आपने मिला हुआ है किसान भाई से, क्योंकि किसान ही बता सकता है सच्चाई जो भी मशीन है या कोई भी TRACTOR है उसके बारे में। तो नमस्कार भाई साहब, सबसे पहले भाई साहब अपना नाम पता आप बताएं एक बार।
नमस्कार भाई साहब। सुरेश कुमार, गांव बिरोड।
अच्छा जी, गांव कौन सा अपना? गांव बिरोड। अच्छा जी, तो आपने ये मशीन खरीद ली, इससे पहले आपने चला के देखी थी या कहीं राय लिया आपने?
बिरोड हाँ। कई एक पिछली बार इसे कटवाया था, उसी से राय ली थी।
अच्छा, आपने पिछले साल जो है इस मशीन से कटवाया था, तो आपने सोच लिया अभी अब की बार मैं मशीन नहीं ले लूँ।
हाँ जी। हाँ, बस ही नहीं ले ली।
अच्छा, आप खुद की खेती के लिए यूज़ करोगे या मतलब किराए पर चलाओगे?
किराए पर भी और खुद के भी।
अच्छा, खुद का भी काम करोगे और किराए का भी काम करोगे।
किराए पर भी
अच्छा, फिर आपने मतलब ये नहीं सोचा कि इतने रुपये लगा दिए मैंने, कोई गलतफहमी तो नहीं किसी भाई ने कही हो भी कदे ज़्यादा पैसे लगा रहे हो या कोई इश्यू नहीं इस चीज़ का?
ना कोई उसी नहीं भाई, हमने तो अपना मर्जी खरीदी।
अच्छा, आपने BCS company या कंपनी क्यों चुनी, और भी बहुत घनी है भाई।
भाई और कंपनियां को इसी सर्विस नहीं दे रही है, BCS की बढ़िया सर्विस देवे।
अच्छा, सर्विस भी और क्वालिटी भी बढ़िया है आपने।
हाँ, बढ़िया क्वालिटी है।
अच्छा, बाकी आपने पहले पता किया, डीलर साहब से भी पूछा होगा या और किसान भाइयों से भी इसका खर्चा वगैरह क्या कुछ है, मेंटेनेंस का सारा पूछ लिया होगा?
भाई ये बता रहे हैं 1 घंटा का 1 लीटर डीजल लेगी।
अच्छा, घंटे का 1 लीटर के अराउंड डीजल रहेगा।
1 लीटर डीजल लेगी।
वो तो देखो काम के अराउंड है कि काम जैसा ले रहे हैं हम उस हिसाब से डीजल तो चल लगेगा।
हाँ हाँ जी।
अच्छा, चलो काफ़ी अच्छी चीज़ है भाई। और बिजनेस के पर्पज़ से किसान साथी ले सकते हैं इस मशीन को। और अब जो चारे की समस्या तो काफ़ी हो चुकी है, तो एक बार थोड़ा डीलर साहब से मैं परिचय करना चाहूँगा। नमस्कार जी, सबसे पहले भाई साहब अपना परिचय दे और जो अपनी डीलरशिप से है उसके बारे में थोड़ा किसान भाई को बताएं।
नमस्कार भाई साहब, मैं रामवीर सिंह हूँ, जय किसान एग्रीप्रेन्योर झज्जर से।
जी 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 जी।
हमने अब BCS की डीलरशिप ली है इसी साल से।
अच्छा, इसी साल से लिया आपने, ठीक है।
हाँ, और ये हम पहली मशीन जो सेल्फ प्रोपेल्ड मशीन है, 4 व्हील की है,
अच्छा, जी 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 जी। अच्छा, 4 व्हील के साथ में।
4 व्हील की मशीन है ये। हम अभी सप्लाई या डिलीवर कर रहे हैं इसको।
ठीक है, ठीक है।
इस मशीन की कुछ खूबियां हैं, जैसे किसान भाई ने भी बताया इसमें एक तो सबसे बड़ी खूबी है कि किसान के लिए बचत, क्योंकि सबसे पहला मुद्दा है।
अच्छा, बचत।
ये मशीन मात्र 1 लीटर या उससे भी कम डीजल में आपका 1 एकड़ की कटाई कर देगी।
अच्छा अच्छा अच्छा। जी जी जी। अच्छा अच्छा।
साथ में इसको खेत में ले जाने में, लाने में या किसी छोटे रास्ते में, बड़े रास्ते में कोई भी समस्या की बात नहीं है।
अच्छा।
ये मशीन BCS जो कि इटली की कंपनी है उसके द्वारा बनाई गई है।
अच्छा।
जितने भी इसमें कल पुर्जे लगे हैं वो सारे वेल टेस्टेड हैं BCS के द्वारा, जो बाहर से ही टेस्ट होके आते हैं। मैक्सिमम जो पुर्जे हैं वो विदेश के बने हुए हैं, BCS company के खुद के, इटली के।
अच्छा अच्छा।
और कोई यदि पुर्जा अपने इंडिया में बनता है उसकी भी टेस्टिंग बाहर से होके आती है, तभी उसमें फिट होता है।
ठीक है ठीक है।
क्वालिटी की जो बात है, भाई ने जैसे बताया, उन्होंने पिछले साल भी किसी से कटवाया था, इन्होंने खुद सर्टिफाई किया कि हाँ मशीन में कोई दिक्कत नहीं है, हमसे बात की है और हमसे ऑर्डर दे के मंगाई है। हमने भी इसी साल से BCS की डीलरशिप ली है और ये पहली मशीन हम मंगा के भाई को डिलीवर कर रहे हैं।
अच्छा, ऑर्डर पे। ठीक है, ठीक। जी जी।
इसमें कुछ और खूबियां हैं, जैसे मैं आपको बता दूं, इसमें कई मशीनों में बताते हैं तो धागा टूटने वाली समस्या, इस मशीन में वो समस्या ना के बाद ना मात्र है या ना के बराबर है।
अच्छा अच्छा। जी जी।
इसमें हम दोनों टाइप के धागे यूज़ करते हैं, नाइलॉन का भी और जूट का भी।
अच्छा अच्छा।
इसकी जो गांठ बांधने की क्षमता है और धागा टूटने की जो कमी वो बिल्कुल नामात्र है, धागा बिल्कुल टूटता नहीं है। बाई चांस एक आध बार टूट गया तो आसानी से वो बन जाता है।
ठीक है ठीक है।
उसके बाद इसके जो ब्लेड और जो कलपुर्जों की जो क्वालिटी कंपनी ने दी है, उन्होंने बोल के दिया 50 किलो लगातार काटो, कोई समस्या आए तो हम जिम्मेवार हैं उसके।
ठीक है, मतलब बेस्ट।
बीच में एक आध बार धागा टूट सकता है, इससे ज़्यादा कुछ कमी नहीं आएगी।
बिल्कुल।
जो इसका इंजन है वो 7 हॉर्स का है, डीजल ऑपरेटेड है, सेल्फ स्टार्ट है, बैटरी ऑपरेटेड स्विच स्टार्ट है।
अच्छा अच्छा।
तो किसान को किसी भी प्रकार की धक्का पेल या दिक्कत खेत में नहीं आने वाली इस मशीन को चलाने के बाद में।
ठीक है। और
आराम से मशीन चलाएगा किसान और एक अच्छी बचत के साथ काम करेगा।
ठीक है, मतलब as a business use कर सकते।
as a business भी किसान इसको यूज़ कर सकता है और आजकल करते ही हैं, क्योंकि इतनी ज़मीन तो किसी पास है नहीं अभी, तो लोग अपना भी काम करते हैं और भाई भाड़ा किराया का भी कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी।
उसमें जितने भी कटाई होगी इसकी, वो ज़मीन से मात्र 3 से 5 सेंटीमीटर के ऊपर से काटेगा, जैसे हम हाथ की कटाई करते हैं उसी हिसाब से मशीन काटेगी। और काट के इसकी जो बंडल बनेगा वो बीच से लेके टायरों के बीच से वो गिरता जाएगा, कहीं साइड में या कहीं ऊपर नीचे नहीं गिरेगा।
हाँ, वो तो किसान साथियों ने पहले भी देख चुके हैं।
हाँ, पहले भी देख चुके हैं, उन्होंने तसल्ली की हुई है।
बिल्कुल। जी जी।
हमने भी इसका देखा परफॉर्मेंस। भाई भी हमने 2 अपने खुद डीलरशिप के कंपनी भेजे हैं ट्रेनिंग के लिए। यदि छोटी मोटी समस्या किसान को आती है तो भाई अटेंड करेंगे जाके उसको तुरंत में।
अच्छा अच्छा।
बाकी कंपनी की सपोर्ट भी हमारे पास पूरी रहेगी, उनके बंदे भी रहेंगे। लेकिन ऐसा होता भाई बंदे दूर हों, किसान का हम टाइम ज़ाया नहीं करना चाहते, क्योंकि एक एक मिनट उस टाइम पे कीमती होता है सीजन के टाइम पे।
बिल्कुल हाँ।
उस चीज़ का ध्यान रखते हुए उन्होंने अपने भाइयों को 2 को ट्रेनिंग के लिए भेजा है, वो फुल ट्रेंड होके वहाँ आए हैं।
जी जी जी।
जो भी समस्या किसान को आएगी उसका जल्दी से जल्दी समाधान किया जाएगा, ताकि भाइयों का काम सीजन के टाइम पर ना रुके।
ठीक है।
इसी आपके reaper binder बनाती है, जो 3 व्हील ऑपरेटेड भी हैं, 4 व्हील भी ऑपरेटेड हैं और बिना सेल्फ स्टार्ट में TRACTOR के साथ माउंटेड भी मशीन बना रही हो।
मैं अच्छा मेन तो अच्छा अच्छा, मतलब मशीन
और TRACTOR के भी आगे वाला पीछे वाला दोनों reaper binder आप यूज़ कर सकते हो, ले सकते हो। और ये सेल्फ प्रोपेल्ड भी हैं, चारों टाइप के बनानी है। और इवन जो हाथ से लोग खींचते हैं, चलाते हैं, वो भी मशीन बनाती है, लेकिन उसको लोग आजकल कम लेते हैं क्योंकि TRACTOR है लोगों के पास या ये सेल्फ प्रोपेल्ड वाले आगे ये लेते हैं, तो उसमें काफ़ी मेहनत हो जाती है, उसमें ज़मींदार दुख पाता है, इसलिए इन्हीं पे लोग स्विच कर रहे हैं अभी।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, क्योंकि टाइम की वैल्यू हो जाती है उस टाइम पर, ये स्पीड से काम करेगी थोड़ा उससे।
टाइम की वैल्यू भी है, ज़्यादा काम भी करती है। अब ये 1 घंटे में इसका जो एवरेज है, 1 घंटे में 1 एकड़ काटने का है। तो आप दिन में मान लो दिन दिन में भी काम करते हो तो 10-12 एकड़ आराम आराम से आप इसमें काट सकते हो।
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है जी। तो डीलर साहब ने बहुत अच्छी जो है जानकारी किसान भाइयों को जी।
बाकी मैं एक चीज़ और जोड़ना चाहूँगा, जैसे किसानों को या कोई भी हम मशीनरी लेते हैं, एक स्पेयर पार्ट की बड़ी दिक्कत होती है, क्योंकि हमने आइटम तो ले लिया लेकिन उसका स्पेयर पार्ट नहीं मिलता।
बिल्कुल जी जी
बाद में लोग जहाँ मैन्युफैक्चरर के पास जाएंगे या बड़े बाज़ारों में घूमते रहेंगे, वहाँ बड़ी मुश्किल से मिलते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमने इसका स्पेयर पार्ट का किट भी साथ में रखा हुआ है। यदि किसी भाई का मान लो कोई ब्लेड टूट गया, कोई फिंगर टूट गई, क्या कुछ और चीज़ हो गई, मशीनरी है, कुछ भी हो सकता है, कोई गारंटी 100% नहीं दे सकता, तो उसकी जो स्पेयर पार्ट सपोर्ट है वो हमारे पास रहेगी।
अच्छा अच्छा बिल्कुल हो सकता है वो तो बिल्कुल।
किसान भाई भी किसी भी टाइम आके सामान ले सकते हैं।
अच्छा अच्छा, ठीक है जी। हाँ तो ये बिल्कुल
जो सर्विस आफ्टर सेल है वो हमने उत्तम दर्जे की बनाने की कोशिश की है, ताकि किसी भी किसान भाई को, किसी भी कस्टमर को दिन हो या रात हो, उनका काम नहीं रुकना चाहिए।
बिल्कुल, हाँ सर्विस ही मेन, बिल्कुल।
ये हमारी कोशिश रहेगी।
चलो जी, धन्यवाद आपका। और ऐसी ही सर्विस लगातार बनाए रखें तो उसके लिए काफ़ी अच्छा है। और किसान साथियों की परफॉर्मेंस जो इसकी होगी ना खेत में, एक बार ज़रूर सीजन में हम कोशिश करेंगे इसकी वीडियो बनाने की, बहुत बहुत ज़रूर आपके लिए एक बार इसकी वीडियो लेकर के आएंगे।
एड्रेस,
तो एक बार डीलर साहब से हम पूछेंगे भी किसान साथी इस मशीन को अगर लेना चाहेंगे तो एड्रेस कहाँ का होगा और जो फ़ोन नंबर से वो भी शेयर करना चाहेंगे आप, एक बार इसका एड्रेस और नंबर बताएं थोड़ा
हमारी दुकान जो डीलरशिप है वो झज्जर में ओल्ड बाईपास रोड, जो जेडी हेवंस होटल है उसके पास में है।
जी। अच्छा अच्छा अच्छा
ये सुबह 7-8 बजे, 7 बजे से लेके और रात के 9 बजे तक हम अवेलेबल रहते हैं, क्योंकि सीजन का टाइम है, किसी भी टाइम किसान आओ।
जी जी जी
फ़ोन नंबर हमारे 4 हैं, जो किसी भी फ़ोन नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं और स्क्रीन पर भी मिल जाएंगे।
जी जी, हाँ जो स्क्रीन पर मिल जाएंगे किसान भाइयों को।
वो आप किसी फ़ोन नंबर पर संपर्क करोगे, कोई बिजी भी हो तो दूसरा नंबर मिल जाएगा और आपकी पूरी टाइम से सर्विस दी जाएगी।
जी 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 हाँ, आपको काफ़ी नंबर अवेलेबल होगा। ठीक है जी, चलो जी धन्यवाद। जो है टूल किट वगैरह सारा कुछ इसमें साथ में किसान साथियों के लिए जी।
और बताना चाहूँगा, ये मशीनें जो BCS की हैं पूरी गवर्नमेंट अप्रूव्ड Subcdy के लिए हैं।
अच्छा अच्छा।
इनमें किसी भी प्रकार की दिक्कत किसान भाई को बिल पास कराने में या सब्सिडी लेने में दिक्कत नहीं आएगी। जब भी सरकार सब्सिडी डिक्लेयर करेगी उसके उपरांत फार्म जैसे भरे जाएंगे तो पासिंग में सब्सिडी के लिए किसान को किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। सभी मशीन सब्सिडी पास हैं ये।
हाँ गवर्नमेंट अप्रूव्ड होगी तो सब्सिडी भी।
हाँ, गवर्नमेंट अप्रूव्ड जो करे, जो स्कीम निकालेगी उसमें सब्सिडी अप्रूव्ड मशीन है।
जी जी चलो जी ठीक है, धन्यवाद। और ये मशीन थी भाई किसान भाइयों, और जो किसान साथी लेना चाहता है आपको एड्रेस और नंबर आपने स्क्रीन पे मिल जाएंगे यहाँ के। तो धन्यवाद जी आपका बहुत।